हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है और आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूँ, जो अभी-अभी दिल्ली पुलिस का Shift-1 का पेपर हुआ है। दोस्तों उम्मीद से ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया दोस्तों, आप लोग सिलेक्शन के बिल्कुल करीब पहुँच जाओगे। तो दोस्तों जो भी मैं सवाल लेकर आया हूँ 100% रियल सवाल है, जो कि आपके एग्जाम में आ चुके हैं। और दोस्तों ये आपकी पहली पाली का पेपर है, Shift-1 का पेपर है। जो भी आपके जीके के, गणित के और रीजनिंग के जो भी सवाल आपके पेपर में आए, जो भी अभी-अभी Shift-1 का पेपर हुआ है दोस्तों, 100% रियल सवाल है। एक एक सवाल को मैं दोस्तों ट्रिक से कराने वाला हूँ। अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया आपका सिलेक्शन डेफिनेटली हो जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो से आपको कम से कम 8 से 10 सवाल मिलने वाले हैं। 8 से 10 सवाल आपको इस वीडियो से मिल जाएंगे। देख लेते क्या-क्या सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए, जो भी आप, आपकी पहली शिफ्ट है। अगर आप कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आप ट्रिक से पढ़ाई करना चाहते हो, जो नीचे लाल कलर का बटन होता है इसको दबा लेंगे, चैनल को ज्वाइन कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे, बेल आइकन को ऑल कर लेंगे ताकि सारे ट्रिक वाले वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। हमारे चैनल का नाम है एग्जामेटिक स्टडी। देख लेते गाइस क्या सवाल पूछा गया। ये सवाल पूछा गया था किसे गूगल पे इंडिया की नई सलाहकार नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों ये किया गया है शिखा शर्मा को। कहाँ पर? गूगल पर। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। तो दोस्तों एक सवाल ये भी पूछा गया आपसे, रोजगार सेतु योजना किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? तो दोस्तों ये की गई है मध्य प्रदेश राज्य के द्वारा। देख लेते हैं गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, राफेल विमान उड़ाने वाली पहली महिला पायलट कौन बनी है? तो दोस्तों इनका नाम है शिवांगी सिंह। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या है आपके पेपर में। एक सवाल आपका ये आया, दुनिया में सबसे ज़्यादा देखे जाने वाला कार्यक्रम कौन सा है? तो दोस्तों इसका नाम है रामायण। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, कपड़े धोने की मशीन किस सिद्धांत पर कार्य करती है? तो दोस्तों कपड़े धोने की मशीन करती है अपकेंद्रीकरण पर, यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पर, सेंट्रीफ्यूगल बल। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी आया, दुनिया का पहला फ्लोटिंग एप्पल स्टोर किस देश में शुरू किया गया है? ये किया गया है सिंगापुर में। दोस्तों ये सवाल आपका करंट अफेयर का था। अगर आपने थोड़ा भी करंट अफेयर अच्छे से पढ़ा है, डेफिनेटली 100% आपका सिलेक्शन होने वाला है। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा।
एक सवाल आपका ये भी आया था, रघुवंश महाकाव्य के रचनाकार कौन है? तो दोस्तों इनका नाम है कालिदास। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, विश्व स्वास्थ्य दिवस वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये मनाया जाता है 7 अप्रैल को। दोस्तों अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया, इस वीडियो में से आपको 8 से 10 सवाल आपका जो भी अगला शिफ्ट का पेपर होगा डेफिनेटली दोस्तों सवाल रिपीट कर रहे हैं। मैं तो आपको बोल रहा हूँ कि ये वीडियो पूरा देख लो। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, वाष्पीकरण और संघनन की संयुक्त प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? आसवन कहा जाता है। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? तो दोस्तों इनका नाम था आशापूर्णा देवी। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी आया, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो दोस्तों ये की गई थी उन्नीस सौ पचानवे में। वन उन्नीस सौ पचानवे आपका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया था, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? ये चुना गया डॉक्टर हर्षवर्धन को। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, लोकसभा का प्रथम सत्र कब आयोजित हुआ था? तो दोस्तों ये हुआ था उन्नीस सौ बावन में, 1952 आपका राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल आपके पेपर में क्या आया। संयुक्त राष्ट्र में भारत का स्थायी प्रतिनिधि हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों ये किया गया है टी एस त्रिमूर्ति को। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, डर्बी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये संबंधित है घुड़दौड़ से। देख लेते गाइस आपके पेपर में अगला सवाल कौन सा पूछा गया। दोस्तों जो भी मैं सवाल आपके रीजनिंग के और गणित के कराऊंगा मैं आपका ट्रिक से कराने वाला हूं। ये वीडियो आपके लिए बेस्ट होने वाली है। अब अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया तो दोस्तों 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अगला शिफ्ट का जो भी पेपर आएगा दोस्तों डेफिनेटली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। एक सवाल आपका ये भी आया, 1926 में भारत मुगल साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? ये की थी बाबर ने। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, भारत की कौन सी कंपनी विश्व चालीसवीं मूल्यवान कंपनी में शामिल हो गई है? तो दोस्तों ये कंपनी का नाम है रिलायंस इंडस्ट्री। देख लेते गाइस अगला सवाल कौन सा होगा।
ये दोस्तों आपका रीजनिंग का एक सवाल है, इसको मैं बहुत अच्छे से ट्रिक से कराने वाला हूँ। ऐसे ही सवाल हंड्रेड परसेंट आपके पेपर में आने वाला है। तो दोस्तों इस सवाल को देख लो ध्यान से। इसमें बोला है इसका संबंध इससे है और इसका संबंध किससे होगा आपका पूछ रहा है। तो करेंगे क्या इस सवाल में, इस सवाल में क्या करेंगे, पंद्रह का वर्ग करेंगे, स्क्वायर करेंगे और आप क्या करेंगे, पाँच को घटा देंगे। पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस माइनस पाँच, तो दो सौ बीस आपका आ जाएगा। यही यानी यही लॉजिक इस सवाल में काम करने वाला है। तो दोस्तों इसमें भी ये लॉजिक लगाकर देखो, पच्चीस का वर्ग माइनस पाँच, तो दोस्तों ये कैसे निकल के आएगा, छः सौ पच्चीस माइनस पाँच, तो दोस्तों छः सौ बीस आपका राइट आंसर आ जाएगा इस सवाल का। I hope दोस्तों अगर आपने वीडियो पूरा देख लिया डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होने वाला है। एक एक सवाल को बड़े ध्यान से देखना है। अगर दोस्तों आपको मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आया, जो नीचे लाल कलर का बटन होता है इसको दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल पर ट्रिक से पढ़ाई की जाती है। देख लेते क्या अगला सवाल क्या होगा। एक सवाल आपका ये भी आया, काफ़ी आसान सवाल पूछा गया था। तीन के पहले, तीन के प्रथम पांच गुणजों का औसत बताओ। मतलब जो तीन के पहले पांच गुणज है, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, इनका औसत बताना है। क्या करेंगे, पहली संख्या उठाएंगे, दूसरी उठाएंगे, इनको जोड़ेंगे, तीन प्लस पंद्रह भाग दे देंगे दो से, ये हो जाएगा अट्ठारह बटे दो, और ये जब इसको भाग करोगे नौ आ जाएगा। तो दोस्तों इनका जो औसत निकल के आएगा नौ आपका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप इस सवाल को आराम से कर सकते थे। देख लेते गाइस अगला सवाल कौन सा होगा आपका। एक सवाल आपका ये भी आया। ये दोस्तों इतना आसान सवाल है, हंड्रेड परसेंट एक सवाल आपको ऐसा पेपर में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। वीडियो को पूरा देख लो। बारह लड़कों की औसत आयु बारह वर्ष है। बारह लड़कों की औसत आयु बारह वर्ष है, उनमें से ग्यारह लड़कों की आयु औसत ग्यारह वर्ष है, तो बारहवें लड़के की आयु बताओ। काफ़ी आसान सवाल है, आप कैसे करोगे, इनका योग निकालोगे। योग कैसे निकालोगे, बारह लड़कों की आयु बारह वर्ष है तो बारह की गुणा बारह में करेंगे तो आपका टोटल जोड़ आ जाएगा यहाँ से क्या, एक सौ चवालीस। फिर आप क्या करोगे, ग्यारह लड़कों की आयु, ग्यारह लड़कों की आयु क्या है, ग्यारह लड़कियों सॉरी ग्यारह लड़कों की आयु का औसत है ग्यारह वर्ष, तो क्या करेंगे, ग्यारह की गुणा ग्यारह में कर देंगे तो ये आ जाएगा एक सौ इक्कीस। जब आप इसमें से इसको घटाओगे तो ये आपका आएगा तेईस। तो दोस्तों जो बारहवां लड़का होगा उसकी आयु आ जाएगी तेईस वर्ष।
तेईस वर्ष आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना। तेईस वर्ष आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख लेते गाइस अगला सवाल क्या पूछा गया। काफ़ी आसान सवाल है, ये भी मैं आपको ट्रिक से बताने वाला हूँ। दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल ये पेपर में आने वाला है, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। ऐसा कई बार सवाल आ चुका है आपके पेपर में पहले भी, आज के पेपर में भी काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल है ये, ये आपका आने वाला है। इसको मैं ट्रिक से बता देता हूँ फटाफट। कैसे करेंगे दोस्तों, इनमें से क्या करेंगे, जो ये सीरीज चली हुई है यहाँ पर पूछ रहा है क्या आएगा, तो इसको मैं बता देता हूँ आपको कैसे करेंगे। इसमें से हम एक लेटर को उठाएंगे, क्या करेंगे, एक लेटर को यहाँ से उठाएंगे। जैसे हमने एक्स को उठा लिया, एक्स का कोड क्या होता है, पहले हमने एक्स को उठाया और एक्स का कोड होता है चौबीस। और दोस्तों डब्लू का कोड, डब्लू उठाया, डब्लू का कोड होता है तेईस। यहाँ से वी उठाया, वी का कोड होता है बाईस। यू उठाया, यू का कोड होता है इक्कीस। तो दोस्तों मैंने इस सीरीज में से सबका एक एक लेटर उठा लिया और जो आंसर आएगा आपका यहाँ पर लिख देंगे हम। तो दोस्तों इनमें अंतर कितने का चल रहा है, माइनस एक, माइनस एक, माइनस एक, सॉरी माइनस एक है ये दोस्तों, ये माइनस एक और बाद वाला भी माइनस एक आएगा, ये आ जाएगा आपका बीस। तो दोस्तों बीस किसका कोड होता है, टी का, तो यहाँ पर आपका टी आ जाएगा। यानी हमें एक लेटर मिल चुका है, अगले वाले को भी हम ट्रिक से करने वाले हैं। कैसे करेंगे अगले वाले के लिए, अब हम दूसरा लेटर उठाएंगे यहाँ से, दूसरा लेटर फटाफट उठा लेंगे यहाँ से। जे का कोड कितना होता है दस, एल का कोड कितना होता है बारह, एन का कोड कितना होता है चौदह, पी का कोड कितना होता है सोलह, और जो अगले वाले का कोड क्या आएगा अब देख लो, पैटर्न क्या चल रहा है, प्लस दो, प्लस दो, प्लस दो, प्लस दो, तो ये आएगा अठारह। अठारह किसका कोड होता है, आर का। तो दोस्तों टी आर आपका राइट आंसर आ जाएगा इस सवाल का, टी आर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर आपने इस तरीके से सवाल किया होता डेफिनेटली आप आराम से करके आ जाओगे। I hope दोस्तों पूरा लॉजिक आपके दिमाग में बैठ गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करके ज़रूर जाना। तो दोस्तों आप लोग बताना आपको वीडियो कैसी लगी। और दोस्तों जो अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और आपको गणित और रीजनिंग आपको ट्रिक से पढ़ाई करनी है तो दोस्तों ये चैनल का लाल कलर का जो बटन होता है नीचे की साइड में, इसको ज़रूर दबा लेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और ये बेल को ऑल कर लेंगे।
ऑल करने से क्या होगा, सारी ट्रिक वाली वीडियो आपको मिल जाया करेगी। हमारे चैनल का नाम है एग्जामेटिक स्टडी। और दोस्तों सभी ट्रिक आपके, आपकी जो भी आपकी पढ़ाई से रिलेटेड जो भी ट्रिक है सभी इस चैनल पर आपको मिल जाया करेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक कर देना। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पेपर के लिए। बेस्ट ऑफ लक। ये आपका पहली पाली का पेपर मैंने आपका सोल्व करा दिया है। Thank you so much.